नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हम सभी kali mirch से होने वाले सेहत के लाभों के बारे में। सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में बेहद ज़रूरी है kali mirch का सेवन करना। हम आपको मात्रा भी बताएंगे कि आपको कितनी मात्रा लेनी चाहिए। इसे ब्लैक पेपर भी कहते हैं। तो health benefits of black pepper ये आज का टॉपिक है, तो इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। kali mirch के फ़ायदों से हम सभी वाकिफ़ हैं। वैसे तो ये केवल हमारे खाने के जायके को नहीं बढ़ाती है, बल्कि हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। kali mirch अनेकों औषधीय गुणों से भरपूर होती है। ये सर्दी, जुकाम, वायरल फीवर, इन सभी को दूर करने में मदद करती है। और जानते हैं आप कि अभी सर्दियों का दिन भी चल रहा है। kali mirch का इस्तेमाल आप कई तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि चाय में, सब्जी में, या फिर दाल के जो मसाला बनता है उसमें, या फिर सूखी kali mirch भी आप ले सकते हैं, जो कि गले के दर्द जैसी समस्या से निजात दिलाने में असरकारक होती है। तो आइए एक एक करके आपको हम बताते जाते हैं kali mirch के फ़ायदों के बारे में। सर्दी, खांसी और जुकाम को ठीक करने में ये बहुत फ़ायदेमंद होती है। kali mirch अनेकों तत्वों से भरपूर होती है और ये क्या करती है, हमारे शरीर को सभी तत्व फ़ायदा पहुंचाते हैं। इसमें एक पेपरिन नामक तत्व होता है जो कि बेहद ही महत्वपूर्ण कंपाउंड होता है। सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों को ठीक करने में ये बेहद असरकारक होता है। इसीलिए आप kali mirch का सेवन कीजिए और इसे डाइट में शामिल कीजिए। हर रोज़ एक kali mirch भी खाते हैं तो सर्दियों में, गर्मियों में ध्यान रखिएगा ये गर्म प्रकृति की होती है तो उतना नहीं लेना होता है, लेकिन सर्दियों में आपके लिए एक पर्याप्त हो जाएगी। पेट के लिए अत्यधिक फायदेमंद होती है। kali mirch का सेवन यदि आप अपने भोजन में रोजाना करते हैं तो क्या होगा, ये बहुत फायदेमंद साबित होगी। kali mirch में बताया मैंने आपको कि पेपरिन पाया जाता है जो कि भोजन को पचाने में बहुत लाभदायक होता है। इसके साथ ही kali mirch में अनेकों तत्व पाए जाते हैं जो कि काइमोट्रिप्सिन, पैंक्रियाटिक लाइपेज की गतिविधियों को शरीर में बढ़ावा देते हैं। इससे क्या होता है, हमारा पाचन तंत्र बेहतर तरीके से कार्य करने के लिए सक्षम हो जाता है और हमारा पाचन यानी कि पेट ठीक है तो समझिए बहुत सी बीमारियां वैसे ही दूर हो जाएंगी। अब दूसरी जो सबसे बड़ी समस्या को दूर करती है kali mirch, वो है वजन बढ़ना। जी हाँ, सर्दियों में खास करके वजन और बढ़ता है, तो वजन को नियंत्रित करने में ये बहुत फायदेमंद है। माना जाता है कि वजन को नियंत्रित करने में kali mirch का सेवन बहुत लाभदायक होता है। kali mirch में ऐसा करने की क्षमता क्यों है? क्योंकि एंटीबायोसिटी जैसे अनेक तत्व इसमें मौजूद होते हैं जो भूख को कंट्रोल करने में लाभदायक होते हैं। इसीलिए आप kali mirch का सेवन मसाले या फिर किसी भी अन्य रूप में जरूर कीजिए ताकि आपके वजन को नियंत्रित रखने में ये लाभदायक साबित हो। अगला जो kali mirch का सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है कोलेस्ट्रॉल को लेकर के। कोलेस्ट्रॉल की वजह से हार्ट की समस्या होती है और हार्ट की वजह से सबसे ज़्यादा लोगों की जान जाती है। kali mirch का सेवन शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने के लिए लाभदायक होता है। इसमें पाइपरिन नामक तत्व होता है जो कि शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ने से रोकने में फायदेमंद होता है। साथ ही साथ ये कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कंट्रोल रखने में मदद करता है और मददगार साबित होता है, तो इसलिए भी इसका सेवन बहुत फायदेमंद है। और विंटर में स्किन की भी बहुत से लोगों को प्रॉब्लम होती है और सभी चाहते हैं कि उनकी स्किन बहुत खूबसूरत रहे, चेहरा खूबसूरत रहे। तो kali mirch में एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे तत्व पाए जाते हैं जो कि स्किन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। ये त्वचा को स्वस्थ रखते हैं, साथ ही साथ कील मुहासों जैसी जो समस्या होती है उससे निजात दिलाने में मददगार साबित होते हैं। इसका सेवन स्किन में एंटी एजिंग की तरह से कार्य करता है, इसलिए आपको kali mirch का सेवन रोजाना करना चाहिए सर्दियों में। इसके अलावा ये इन्फेक्शन से शरीर का बचाव करता है। ऐसा माना जाता है कि kali mirch बैक्टीरिया से छुटकारा दिलाने में लाभदायक होता है। ये शरीर में बैक्टीरिया को पनपने नहीं देता है, जिससे कि बॉडी में इन्फेक्शन होने का खतरा कम हो जाता है। kali mirch में एंटीबैक्टीरियल जैसे अनेकों तत्व पाए जाते हैं जो कि इन्फेक्शन से शरीर को बचा करके रखने में मदद करते हैं। इसके अलावा जोड़ों के दर्द की समस्या भी सर्दियों में बहुत ज़्यादा रहती है। जी हाँ, जोड़ों के दर्द की समस्या आप चाहते हैं कि न रहे और आगे न हो तो kali mirch का सेवन आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। ऐसा माना जाता है कि kali mirch का सेवन शरीर में सूजन कम करने में मदद करता है। kali mirch में एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी अर्थराइटिस जैसे तत्व पाए जाते हैं जो कि शरीर में जोड़ों के दर्द को कम करने में लाभदायक होते हैं। हमारे गले को भी ठीक रखता है और सर्दी जुकाम होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो आप इसे कैसे और कितनी मात्रा में ले सकते हैं? तो हर रोज़ आप लगभग 5 ग्राम की मात्रा में और या फिर पूरे दिन में लगभग 5 से 10 ग्राम, लेकिन 5 ग्राम आपके लिए पर्याप्त है। चाय में आपने ले लिया kali mirch, या फिर आप चाहें तो ले सकते हैं अपने सब्जी में भी, दाल में भी, जैसे आपको सुविधा लगे kali mirch का सेवन कीजिए। सर्दियों में खास करके मसाले में ज़रूर डाल लीजिए थोड़ी सी kali mirch, आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। आप देख रहे हैं Jeevan Raksha चैनल। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।